कश्ती अमर 1300, सब मांग रहे थे रिव्यू, भैया कश्ती अमर 1300, boAt Immortal 1300 का रिव्यू ले आओ। और फाइनली कल ये मुझे रिसीव हो गया था और इसकी मैंने इंस्टाग्राम पे स्टोरी डाली थी, तुमसे सवाल पूछे थे, काफी सारे सवाल मिले हैं, वो सारे इस वीडियो में कवर कर देंगे। और आई एम सॉरी थोड़ी लेट लेट वीडियो आ रही है, मेरी तबियत थोड़ी सही नहीं चल रही, आवाज से पता चल रहा होगा, तो थोड़ा सा एडजस्ट कर लो, बस दो चार पांच दिन में ठीक हो जाएगी। बट एक दो दिन में वीडियो आती रहेगी, मतलब एक दो दिन में एक वीडियो मैं देता रहूंगा, और थोड़ा लेट हो जाए तो सॉरी। तो ये वाला जो हेडफोन है मैंने इंट्रोडक्टरी प्राइस पर ऑर्डर किया था, 2300 का उस टाइम मुझे मिला था, और अभी जो उसका प्रेजेंटली प्राइस है वो थर्टी फोर या थर्टी फाइव हंड्रेड रुपीज है। तो हम इसको थर्टी फाइव हंड्रेड रुपीज के हिसाब से जज करेंगे कि उस प्राइस रेंज में कैसी चीजें डिलीवर करता है। खोल ले फिर। तो ये है हमारा सफेद काला और लाल डब्बा, हमने व्हाइट कलर ऑर्डर किया, ये निकल गया हमारा हेडफोन, एक पुस्तक, एक कियारा आडवाणी जी का वारंटी कार्ड, एक डिटैचेबल माइक्रोफोन, एक type A to type C cable, और ये हमारे चूहे मारने की दवाई, मतलब मॉइस्चर वॉइस्चर बचाने की, चूहे मारने की। तो कुछ ऐसे headphones आपको इसके अंदर से मिल जाएंगे। और हाँ एक चीज, इसकी जो dongle है ना वो इसके अंदर स्टोर हो जाती है, ये ऐसे स्लाइड करके खुल जाएगा। और ये रही आपकी type c dongle. और हाँ एक और चीज, अगर एनर्जी थोड़ी सी लो लगे ना वीडियो में तो एडजस्ट कर लेना, थोड़ा सा समझ रहे हो ना, है नहीं हिसाब किताब अभी। तो इसकी मजबूती पे नजर डाल लेते हैं। देखो ओवरऑल जो इसकी पूरी की पूरी बिल्ड है ना वो प्लास्टिक बिल्ड है, और प्लास्टिक की क्वालिटी boat के ऐसा बढ़िया है, मतलब बेकार भी नहीं कह सकते और ज्यादा बढ़िया भी नहीं कहेंगे, इसके प्राइस रेंज के हिसाब से ठीक है। बट अगर इसको हम थर्टी फाइव हंड्रेड के हिसाब से जज करेंगे ना तो उसके हिसाब से बिल्ड क्वालिटी बेटर हो सकती थी, पर उतनी अच्छी नहीं है मतलब प्राइस के हिसाब से। और ईयर कुशन इसके काफी ज्यादा सॉफ्ट हैं, और हेडरेस्ट भी दिया आपको यहाँ पे, और हेड कुशन की क्वालिटी भी काफी ज्यादा सॉफ्ट सी है। और यहाँ पे एक पन्नी सी मिल जाएगी आपको, इसको उतार लेते हैं। यहाँ पे boat का सिग्नेचर बना है, इसमें लाइट जलती है, वो भी आपको आगे दिखाता हूँ मैं। यहाँ पे पावर ऑन ऑफ स्विच मिल जाएगा, यहाँ पे माइक इनपुट के लिए पोर्ट है, type c चार्जिंग, और यहाँ पे माइक म्यूट अनम्यूट के लिए है, और यहाँ पे वॉल्यूम बटन दिए हैं। इसके अंदर आपको थ्री कलर ब्रीदिंग एलईडीज मिलती है, और ये एलईडीज आप ऑफ भी कर सकते हो। वॉल्यूम अप और म्यूट की को चार सेकंड तक होल्ड करोगे तो उसकी लाइट्स ऑफ हो जाएंगी, और लाइट्स को चेंज नहीं कर सकते। सिंगल इफेक्ट आपको उसके अंदर मिलेगा, तीन लाइट वाला जो ब्रीद होता रहता है। और जरा इसका कंफर्ट देख लिया जाए सबसे पहले। देखो यार कंफर्ट इसका बढ़िया है, लॉन्ग आवर्स में भी gaming में कोई दिक्कत नहीं देगा आपको ये, और मतलब पहन के वेट भी ऐसे ज्यादा नहीं लगता। और वेट की बात हो ही रही है तो वेट भी कर लेते हैं। तो इसका जो वेट है वो 270 ग्राम्स अप्रॉक्स आपको मिल जाएगा। तो gaming headphones के हिसाब से 270 ग्राम्स कुछ ज्यादा नहीं होता, मतलब ओवरऑल अगर लॉन्ग सेशन के लिए चाहिए तो आप ले सकते हो। इसके अंदर आपको 2.4 गीगाहर्ट्ज वाली एक dongle मिलती है, इसके थ्रू आप अल्ट्रा लो लेटेंसी एक्सपीरियंस कर सकते हो। ये आपकी स्मार्टफोन पे भी लग जाएगी, पीसी पे भी लग जाएगी, इवन कंसोल पे भी लग जाएगी। मैं सब पर टेस्ट कर चुका हूँ, आगे आपसे gaming एक्सपीरियंस भी शेयर करूंगा। और इसके अंदर Bluetooth वर्जन 5.1 आपको मिलता है, और इसके अंदर आपको दो मोड्स मिल जाएंगे, एक थ्री डी मोड मिल जाएगा जो boat का सिग्नेचर मोड है, और एक दूसरा म्यूजिक मोड मिल जाएगा। इसको चेंज करने के लिए आपको म्यूट बटन को दो बार टैप करना होगा, तो इसके मोड्स आप चेंज कर सकते हो। और आप इसको डायरेक्टली Bluetooth से भी कनेक्ट कर सकते हो और dongle के थ्रू भी कनेक्ट कर सकते हो। डायरेक्टली Bluetooth से कनेक्ट करोगे तो थोड़ी सी लेटेंसी मिलेगी, और dongle के थ्रू कनेक्ट करोगे तो बिल्कुल अल्ट्रा लो लेटेंसी एक्सपीरियंस है, मतलब ऐसे ही जैसे वायर्ड हेडफोन लगा रखे हो। वो आगे आपको लेटेंसी टेस्ट भी पता लग ही जाएगा। देखो बाकी सारी बातें साइड में, ऑडियो डिवाइस है तो पहले हम ऑडियो क्वालिटी की बात करेंगे और म्यूजिक से शुरू करते हैं। म्यूजिक के मामले में मेरे को पर्सनली पसंद नहीं आया ये, क्योंकि इसके अंदर 40 एम एम के ड्राइवर्स आपको मिलते हैं, और 40 एम एम के ड्राइवर्स म्यूजिक के लिए मैं कभी सजेस्ट नहीं करूंगा किसी को। अगर आप 80-20 वाले बंदे हो, लाइक 80% gaming करते हो, 20% कभी कभार म्यूजिक सुन लिया, तो कैजुअल लिसनिंग के लिए सही है, क्योंकि बेस इसके अंदर इतना अच्छा नहीं है और लाउडनेस भी अच्छी नहीं है। ट्रेबल बिल्कुल बैलेंस्ड है, ट्रेबल उसी हिसाब से दिया है जैसे gaming में रिक्वायरमेंट होती है, तो आप ले सकते हो। बट अगर डेडिकेटेडली म्यूजिक लवर हो और आपको gaming के साथ साथ इक्वली म्यूजिक भी सुनना है तो मैं बिल्कुल सजेस्ट नहीं करूंगा। फिर मत बोलना कि हाँ इसमें मतलब ऑडियो क्वालिटी अच्छी नहीं है। अब बात आती है gaming एक्सपीरियंस को लेके। मैंने इसको स्मार्टफोन से भी कनेक्ट किया, मैंने इसको कंसोल से भी कनेक्ट किया, मैंने इसको पीसी से भी कनेक्ट किया। इसकी जो dongle है प्लग एंड प्ले है, आप डायरेक्टली कंसोल में भी लगाओगे, लगाते चल जाएगी। और इस dongle को लेके इतने रिव्यूज पड़े हैं ना भाई, मैंने फ्लिपकार्ट पे लोगों ने अंधाधुंध नेगेटिव रिव्यू लिख रखे कि dongle not working. अरे मेरे भाई, हर फोन में ओटीजी कनेक्शन ऑन करना पड़ता है। आजकल जितने भी लेटेस्ट एंड्रॉइड आ रहे हैं, किसी किसी में प्लग एंड प्ले होते हैं, किसी किसी में ओटीजी कनेक्शन ऑन करना पड़ता है। तो जो लोग ये हेडफोन बाय करेंगे बिल्कुल उस रिव्यूज पे मत जाना, dongle वर्किंग है, ओटीजी कनेक्शन ऑन करना पड़ता है इसका, तो तभी जाके फोन में चलेगी। और dongle कनेक्शन के थ्रू जो आपकी ऑडियो क्वालिटी है वो शुरू में बहुत कम आएगी। इवन आप फुल वॉल्यूम भी कर दोगे फोन से तब भी नहीं आएगी। आपको टैप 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 करके अपने हेडफोन से वॉल्यूम इंक्रीज करनी है। उसके बाद एक बीप की आवाज आएगी फुल वॉल्यूम की, तब समझ जाना कि वॉल्यूम फुल हो चुकी है। ये नहीं कि आप उसको टैप करो आपके फोन में वॉल्यूम फुल हो जाए और आप उसको फुल मान लो, नहीं, फुल तभी होगी जब इसके अंदर बीप की आवाज आएगी। तो उस चीज का ध्यान रखना है। दो क्लैरिफिकेशन थे जो मुझे देने बहुत जरूरी थे। वहां पे रिव्यू सेक्शन पढ़ रहा हूं भाई, अंधाधुंध नेगेटिव कुछ भी लिख रहे लोग, तो हर बार रिटर्न रिव्यूज पे नहीं जाना चाहिए। मैंने इसको पीसी पे कनेक्ट करके वैलोरेंट खेल के देखा काफी देर, मेरे को पर्सनली कोई इशू नहीं हुआ, कंफर्ट बहुत अच्छा है। बीजीएमआई भी हमने टेस्ट किया और प्ले स्टेशन पे कैजुअल gaming भी की। तो ओवरऑल कंफर्ट के मामले में लॉन्ग आवर सेशन में कोई दिक्कत नहीं होने वाली। स्टीरियो सेपरेशन इसका अच्छा है, लेफ्ट एंड राइट अच्छे से पता लग जाते हैं। और जब आप इसके dongle के थ्रू कनेक्टेड रखते हो तो ये ऑटोमेटिकली थ्री डी सिग्नेचर मोड में चलता है। और अगर आप इसको डायरेक्टली Bluetooth से कनेक्ट करते हो तो ये म्यूजिक मोड में चलेगा, आपको चेंज करना पड़ेगा थ्री डी मोड में। थ्री डी मोड में थोड़ी सी एनहांसमेंट हो जाती है और आपको जो लेटेंसी है वो कम मिलती है even on Bluetooth mode. Dongle के साथ तो ऑब्वियस सी बात है आपको एकदम वायर्ड वाला एक्सपीरियंस मिलने वाला है। और ये वाली dongle मैं आईओएस में कनेक्ट करके नहीं देख पाया, मुझे पक्का नहीं पता आईओएस में चलेगी नहीं चलेगी, क्योंकि आईओएस में lightning to female type C का जैक चाहिए जो मेरे पास नहीं है। अगर तुम्हारे में से कोई करने वाला है तो कमेंट सेक्शन में बता देना, मैं पिन कर दूंगा तुम्हारा कमेंट।
ये है इसका माइक टेस्ट, और अभी जो आवाज रिकॉर्ड हो रही है वो इसके एक्सटर्नल माइक से रिकॉर्ड हो रही है और इसके अंदर डुअल माइक्रोफोन है, एक ऐसे भी रिकॉर्ड कर सकते हो और इसके इंटरनल माइक्रोफोन से भी। अब मैं इसको प्लग आउट कर देता हूँ, इसके बाद इसके इंटरनल माइक्रोफोन की आवाज आप देखना। और अब जो आवाज सुन रहे हो वो इसके इंटरनल माइक्रोफोन की है, एक्सटर्नल वाला हमने रिमूव कर दिया है। बताना कमेंट करके कैसी लगी दोनों आवाजें और माइक की क्वालिटी ओवरऑल कैसी लगी, मतलब बता दोगे ना, एल्गोरिदम वाली बातचीत समझ रहे हो ना, मतलब वही।
और जब wireless gaming headphone है तो उसका लेटेंसी टेस्ट भी मैंने किया है। इसको मैंने Bluetooth मोड में भी टेस्ट किया है, इसको मैंने dongle मोड में भी टेस्ट किया है, आईओएस पे भी टेस्ट किया है, जिसके अंदर म्यूजिक और थ्री डी मोड दोनों पे टेस्ट किया है। तो एक बार आप लेटेंसी पे नजर मार लो।
तो देख लिया आपने, dongle मोड पे तो बिल्कुल जीरो लेटेंसी है। और आईफोन पे अगर हम थ्री मोड पे टेस्ट करते हैं तो थ्री मोड पे थोड़ी सी लेटेंसी मिलती है, मतलब आप आईओएस से अगर डायरेक्टली Bluetooth से कनेक्ट करोगे तो बढ़िया gaming कर सकते हो। म्यूजिक मोड पे तो लेटेंसी देखो ज्यादा है ही। और एक सवाल मुझे इंस्टाग्राम पे मिला बहुत ज्यादा कि इसके जो 3.5 पॉइंट mm जैक में जो इनपुट है, माइक वाला जो इनपुट है, उसकी जगह हम ऑक्स लगा के वायर्ड की तरीके से यूज कर सकते हैं, तो नहीं, आप इसमें सिर्फ माइक का इनपुट दे सकते हो और ये सिर्फ बैटरी पे चलेगा, उसके अलावा वायर्ड आप यूज नहीं कर सकते। और जब बैटरी की बात हो रही है तो बैटरी बैकअप आपको बताता हूं, तो Bluetooth मोड पे आपको 14 आवर्स का बैटरी बैकअप मिलेगा और अगर आप dongle पे यूज करते हो तो अप्रॉक्सीमेटली आपको 11 आवर्स का बैकअप मिल जाएगा इसके अंदर। तो ये तो था boAt Immortal 1300 का पूरा रिव्यू। अब बात कर लेते हैं कंक्लूजन की। थर्टी फाइव हंड्रेड रुपीज का ये वायरलेस हेडफोन है विद dongle, जिसमें dongle के साथ अल्ट्रा लो लेटेंसी आपको मिलेगी। और थर्टी फाइव हंड्रेड रुपीज के हिसाब से तो मैं कहूंगा कहीं ना कहीं थोड़ा सा एक्सपेंसिव साइड है, लेकिन साथ ही साथ अगर आपको देखा जाए तो कंसोल कंपैटिबिलिटी मिल जाएगी। पी एस फाइव के साथ कनेक्ट होने वाला ऐसा कोई हेडफोन नहीं आया इस रेंज में जिसका dongle मिले और डायरेक्टली वायरलेसली आप कंसोल से कनेक्ट कर सको। ये मेरे से बहुत ज्यादा लोग पूछ रहे थे कि पी एस फाइव के लिए कैसा रहेगा, तो पी एस फाइव वालों के लिए तो भाई तोहफा है, पैंतीस सौ रुपए में, मतलब सस्ता ही पड़ रहा है एक तरीके से, वरना आपको वायर्ड यूज करने पड़ते हैं। तो ये चीज आप कंसिडर कर सकते हो। म्यूजिक के लिए मैं रेकमेंड नहीं करूंगा, आपको फोन के लिए gaming करनी है, लॉन्ग आवर सेशन करने हैं, तो उसके हिसाब से इसकी आवाज अच्छी है। प्राइस ब्रैकेट अगर मैं कहूं तो ये अट्ठाईस सौ तीन हजार का होता तो ज्यादा बेटर होता। तो कोई सेल का वेट कर लो, वैसे भी दिवाली पे भी सेल आने वाली है, उसके बाद क्रिसमस पे आ जाएगी, फिर न्यू ईयर पे आ जाएगी, सेल आती रहती है। मैंने जैसे कि चौबीस सौ का मंगाया था, तुम्हारे को पच्चीस सौ तीन हजार का मिल जाएगा, और पच्चीस सौ तीन हजार तक मतलब बढ़िया चीज है ये। और जिसे बस लेने ही है और पसंद आ रहे हैं तो पैंतीस सौ भी मैटर नहीं करते इतने, तो फिर चार पांच सौ में क्या हो, तो बंदा खाते पीते ऐसे उड़ा देता, मतलब समझ रहे हो ना। तो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही था। जो एनर्जी जितनी डाल पाया डाल दी वीडियो में, और आवाज से तुम्हें पता लग गया होगा। लाइक मार देना वीडियो को, सब्सक्राइब कर देना चैनल को। हम मिलते हैं नेक्स्ट बढ़िया इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए बाय।